दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ redmi note 7s में या फिर 7 की कोई भी सीरीज़ है आपके पास, तो यहाँ पे आप अपने फ़ोन में split screen का यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो split screen यूज़ करने के लिए आपको यहाँ पे सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको बटन शॉर्टकट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आपको split screen का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ओपन split screen, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका अभी ये नन है, यानी कि अभी नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे आप कौन से ऑप्शन से करना चाहते हैं, जैसे तीन ऑप्शन दिए गए हैं, होम बटन को आप दबा के रखना चाहते हैं तो split screen हो जाए, या फिर आपका मेन्यू बटन, या फिर आपका बैक बटन। तो यहाँ पे मैं इसको होम बटन को कर दूँगी और रिप्लेस कर दूँगी और इसके बाद यहाँ पे आपको बैक कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे स्प्लिट करने के लिए आप उस एप्लीकेशन को खोलेंगे इस टाइप से और यहाँ पे मैंने बताया था ना होम बटन को आपको लॉन्ग प्रेस करना है। तो ये होम बटन है आपका बीच वाला, आप इसको ऐसे लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपका यहाँ पे आधा पार्ट में ये डिवाइड हो गया है यूट्यूब और आधे पार्ट में आपका इस टाइप से होम बटन आ जाएगा ऐसे क्लिक करने पे। तो ये होम स्क्रीन आ गया है। तो यहाँ पे आप होम स्क्रीन पे दूसरी कोई भी चीज़ ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं क्रोम ओपन कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं आधी स्क्रीन पे आपका यूट्यूब चल रहा है और आधी स्क्रीन पे आपका यहाँ पे क्रोम चल रहा है। तो यहाँ पे ऐसे खींच के स्क्रीन को बड़ा और छोटा आप कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो इस टाइप से आप यहाँ पे split screen का यूज़ कर सकते हैं, एक साथ दो स्क्रीन चला सकते हैं। और यहाँ पे स्क्रीन हटाने के लिए आपको यहाँ पे इस टाइप से खींच के इसको नीचे लेके आ जाना है, तो बाद वाली स्क्रीन हट जाएगी और पहले वाली स्क्रीन आ जाएगी। तो इस टाइप से आप यहाँ पे split screen का यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।